नमस्कार दोस्तों, UP InfraZone में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम Integrated Manufacturing Cluster Agra की बात करेंगे। दोस्तों ये परियोजना एक बहुत ही पुरानी परियोजना है और इसको under Amritsar Kolkata industrial development corridor के तहत डेवलप किया जा रहा है और ये EDFC का ही पार्ट है। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का काम हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच उसका ऑपरेशनल है। बस वेस्ट बंगाल के अंदर थोड़ा सा सेक्शन बचा हुआ है जो कि जल्दी कंप्लीट होने वाला है। 2021 में इस पर सबसे ज़्यादा काम शुरू हुआ था। यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा मिलकर इसको डेवलप किया जा रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों national industrial corridor development corporation द्वारा 2021 के अंदर इसके लिए बिड निकाला गया था 2021 में। और दोस्तों जो भी सेलेक्टेड कंसल्टेंट होता उसको IMC Agra के लिए DPR और जो प्राइमरीली डिज़ाइन रिपोर्ट ये सब होता है इसको तैयार करना था। तो दोस्तों यहाँ पर 21 सितंबर 2021 के अंदर Aegis India consulting engineers PVT limited इसको अपॉइंट किया गया थ्रू ट्रांसपेरेंट बीडिंग। इसके तहत दोस्तों एगिस इंडिया कंसल्टेंट इंजीनियर्स ये मास्टर प्लान इसके लिए डेवलप करेगी और यहाँ पर दोस्तों जो भी और जो भी इंजीनियरिंग वर्क होता है इसके लिए वो कंप्लीट करेगी। तो यहाँ पर Integrated Manufacturing Cluster Agra के लिए इसको अपॉइंट किया गया। अगर हम IMC Agra की डिटेल देखें तो IMC Agra को 1059 एकर्स में डेवलप किया जाएगा और ये जो एरिया होगा ये प्रॉपर इंडस्ट्रियल क्लस्टर होगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इसको सैंक्शन किया गया था 2021 के अंदर। वहीं एनवायरमेंटल क्लियरेंस के लिए state environment impact assessment authority इसकी जितने भी गाइडलाइन है सबको फॉलो किया गया और उसके लिए आईआईटी बॉम्बे द्वारा यहाँ पर इसके लिए एनवायरमेंटल स्टडी की गई। वहीं दोस्तों Agra का जो पूरा एरिया है वहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट अगर करना होता है ट्रेपेजियम जोन में आता है तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की जो कमेटी होती है उसका भी अप्रूवल ज़रूर होता है। हालांकि वो अप्रूवल इधर इसको नहीं मिला है। वहीं अगर हम दोस्तों DPR वर्क की बात करें तो DPR वर्क अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। वहीं जो साइट है इस पर जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने विज़िट करना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों जो लैंड एक्विजिशन किया गया है उसको भी समझेंगे। तो यहाँ पर एडिशनल लैंड एक्वायर किया गया है थ्रू Agra डेवलपमेंट अथॉरिटी और वो भी कंप्लीट हो गया है। अगर मैं आपको लोकेशन की बात करूँ तो ये लोकेशन बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पर ये Agra Lucknow expressway, Agra inner ring road, इसके अलावा यमुना एक्सप्रेसवे, इन तीनों से कनेक्टेड है। चाहे स्टेट कैपिटल लखनऊ हो या फिर इंडस्ट्रियल सिटी कानपुर हो या फिर नेशनल कैपिटल दिल्ली हो, सबसे कनेक्टिविटी है बाय एक्सप्रेसवेज। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन लोकेशन है किसी भी इन्वेस्टर के लिए जो भी यहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट करना चाहता है। तो ये जो एरिया आप देख रहे हैं यमुना रिवर के ऊपर का एरिया, ये पूरा एरिया, इस पूरे एरिया में Agra का Integrated Manufacturing Cluster डेवलप किया जाएगा। यहाँ पर 429 हेक्टेयर लैंड पार्सल यूपीसीडा ने एक्वायर किया था। वहीं 123 acres land parcel Agra development authority द्वारा एक्वायर किया गया था। वहीं दोस्तों अगर हम लेटेस्ट अपडेट की बात करें, क्या-क्या इस पे लेटेस्ट अपडेट आया है, तो रिसेंटली यूपीसीडा द्वारा एक बहुत ही बड़ी मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई थी और इस मीटिंग में UP PTL, ADM Agra, UP Jal Nigam, UP irrigation department, UP bridge corporation, Agra development authority और जो कंसल्टेंट है, इन सब के बीच में एक मीटिंग हुई थी। और दोस्तों इस मीटिंग में ये तय किया गया था, इस मीटिंग में ये तय किया गया था कि जो भी आगे का काम होना है उसको पूरा किया जाए। जैसे कि आपको पता है कि इसमें मल्टीपल डिपार्टमेंट है, इसलिए मल्टीपल वर्क्स भी यहाँ होने हैं और मल्टीपल वर्क एक इंडस्ट्रियल क्लस्टर के डेवलपमेंट में ज़रूरी होता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि करीब 10 एकर्स का जो लैंड पार्सल था, इस पर बहुत ज़्यादा विवाद था, उसके निपटारे के निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें जो एडीएम Agra है वो इसको सुलझाएंगे। इसके अलावा Agra एडमिनिस्ट्रेशन 14 हेक्टेयर का लैंड पार्सल यूपी सीडा को ट्रांसफ़र करेगी। इसके अलावा 250 एकर्स का land parcel Agra development authority transfer करेगी यूपी सीडा को। वहीं दोस्तों PWD, Agra development authority, bridge corporation of India, UP SIDA, इनके ऑफिशियल्स जल्द ही विजिट करने वाले हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो भी निर्माण स्थल होने वाले हैं, जहाँ पर डेवलपमेंट होना है, वहाँ पर पानी और मिट्टी के सैंपल टेस्ट की रिपोर्ट बनाकर जल्द ही जल निगम भेजेगी यूपी सीडा को। इसके अलावा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यहाँ पर जो भी पेड़ हैं उनके ट्रांसप्लांट करने का काम करेगी। वहीं यहाँ पर दोस्तों जो इन्वेस्टर से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट है, इसके डेवलपमेंट में बेसिक एमिनिटीज़ का डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी है, जैसे कि पावर कनेक्टिविटी होना, वाटर कनेक्टिविटी होना, पर डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट से बात कर रही है। इसके अलावा दोस्तों जो इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होता है वो तो डीपीआर के अप्रूवल के बाद ही हो पाएगा, लेकिन उससे पहले भी बहुत सारे काम हैं, उन सबको फाइनलाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर दोस्तों जो प्रॉपर एरिया देखें तो काफ़ी अच्छा खासा लैंड पार्सल यहाँ पर एक्वायर किया गया है, काफ़ी सारा काम यहाँ होना बाकी है। वहीं जापानीज इन्वेस्टर्स यहाँ पर निवेश करने के लिए उत्सुक हैं। दोस्तों कोई भी इन्वेस्टर यहाँ उत्सुक क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये जो एरिया है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट लोकेशन पे लोकेटेड है। तो जाहिर सी बात है यहाँ निवेश आएगा। तो अगर हम स्टेजेस की बात करें तो अभी तो काफ़ी सारा काम होना बाकी है, उसके बाद ही डेवलपमेंट के लिए टेंडर इनवाइट किए जा सकते हैं। तो दोस्तों IMC Agra से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण अपडेट्स मेरे पास थी वो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।